हेलो बच्चों, आज हम फिर आपके लिए लेके आए हैं अगले फंक्शनल ग्रुप के लिए। अगला फंक्शनल ग्रुप हमारे पास में आज है एल्डिहाइड, ठीक है। तो एल्डिहाइड ग्रुप के लिए आपके चैप्टर भी है, तो इस ग्रुप को ध्यान से समझिएगा, ठीक है ना। तो देखिए एल्डिहाइड ग्रुप है, इस एल्डिहाइड ग्रुप का जो अनुलग्न होता है यानी जो सफिक्स होता है वो एल होता है, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, सी एच ओ। तो एल्डिहाइड ग्रुप का फॉर्मूला सी एच ओ है, इसको हम लिख सकते हैं आप C double bond O H, clear. तो देखिए सबसे पहले हम क्या बनाएंगे इसका फॉर्मेट। फॉर्मेट के लिए हम क्या करेंगे, देखो सामने हमने यहाँ पे वैलेंसी पे क्या ऐड करना है, आर। आर हमारे पास में क्या होता है, एल्केन। Are क्या होता है हमारे पास में, एल्केन प्लस इस क्रियात्मक समूह का जो सफिक्स होता है यानी अनुलग्न जो होता है वो होता है एल। तो यहाँ पे एल्केन प्लस एल एल्केनेल, ये हो गया इसका यहाँ पे कंप्लीट, ठीक है ना। अब देखिए सपोज यहाँ पे हम आर का वैल्यू, आर का वैल्यू रख रहे हैं कितना कार्बन, थ्री कार्बन्स। तो फंक्शनल ग्रुप के अंदर कार्बन है तो इसको भी काउंट करेंगे। तो देखिए इधर one two three four, four carbon का चयन हो गया। तो फोर कार्बन के अकॉर्डिंग हम इसको लिखेंगे भैया एल्केन क्या हो जाएगा हमारा, butane plus L butanal, clear. तो ब्यूटेनेल हमारा हो गया। अब इस एग्जाम्पल को थोड़ा स्पाइसी करते हैं। सामने देखिएगा डबल बॉन्ड इंक्लूड करेंगे, C double bond O H. तो देखो इधर मेन फंक्शनल ग्रुप से counting one two three four five, five carbon chain है। तो सबसे पहले किसको लिखना है, प्रतिस्थापी को। तो प्रतिस्थापी क्या है यहाँ पे, अल्कोहल। तो अल्कोहल है तो इसका पूर्व लग्न होता है अल्कोहल का हाइड्रोक्सी, तो लिखेंगे थ्री हाइड्रोक्सी। पांच कार्बन का चयन है तो पांच कार्बन के लिए हम लिखेंगे पेंटेन। तो यहाँ पे केवल पेंट लिखेंगे क्योंकि डबल बॉन्ड है श्रृंखला में, हाँ जी पेंट। उसके बाद में टू ईन, ईन क्यों लगा रहे हैं, ईन इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि कार्बन नंबर दो पे क्या है, डबल बॉन्ड है। तो टू ईन प्लस इस क्रियात्मक समूह का अनुलग्न क्या होता है, एल, तो क्या हो गया इनेल। तो नामकरण क्या हो गया, थ्री हाइड्रोक्सी पेंटेन वो pent two enal, pent two enal, ठीक है। अब ये एग्जाम्पल आपके यहाँ पे एलिफेटिक है, आप चाहो तो इसमें एरोमेटिक ले लेते हैं। तो एरोमेटिक में देखो बेंजीन है, इस बेंजीन के ऊपर यहाँ पे सी एच ओ है, तो इसको लिखेंगे यहाँ पे बेंजीन एल्डिहाइड, बेंजीन एल्डिहाइड।
आप इसको ये भी लिख सकते हैं benzene carb aldehyde, benzene carb aldehyde. तो प्रॉपर नेम इसका बेंजीन कार्ब एल्डिहाइड काउंट करेंगे। क्लियर। अब देखिए एरोमेटिक में यहाँ पे हमने क्या किया, बेंजीन रिंग है, सी एच ओ है ग्रुप, यहाँ पे ऐड कर दिया ओ एच। तो देखिए इधर काउंटिंग करिए, one two, carbon number two पे क्या है, हाइड्रोक्सी, तो लिखा two hydroxy benzene carb aldehyde, two hydroxy benzene carb aldehyde, two hydroxy benzene carb aldehyde क्या हो गया इसका नॉमेनक्लेचर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसमें चाहो तो आप अदर फंक्शनल ग्रुप ऐड कर सकते हो। आपने यहाँ पे एक जगह ऐड कर दिया ओ एच, एक जगह आप कर रहे हैं एन एच टू और दूसरी जगह क्या है आपके पास में एन एच टू। तो सबसे पहले क्या करेंगे, नंबरिंग प्रतिस्थापी के लिए। तो देखिए इधर one two three four five six, तो क्या लिखेंगे, two hydroxy, two hydroxy, carbon number four और सिक्स पे एमिनो है तो क्या लिखेंगे, डाई एमिनो, उसके बाद में benzene carb aldehyde, benzene carb aldehyde, benzene carb aldehyde. तो इस प्रकार नॉमेनक्लेचर हुआ, ठीक है ना। अब हम आगे अगले ग्रुप के लिए बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगला ग्रुप हमारे पास में है कीटोन। अब हम कीटोन ग्रुप ले रहे हैं, ध्यान समझिएगा, कीटोन और एस्टर समूह में थोड़ा ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है, इसलिए तो देखो कीटोन, कीटोन में देखिए यहाँ पे जो कार्बोनिल समूह होता है इसके बोथ साइड यानी दोनों साइड क्या होता है, एल्किल समूह होता है। दोनों वैलेंसी यहाँ पे एल्किल समूह के द्वारा कंप्लीट होती है, इसलिए क्या हो गया, कीटोन समूह हो गया। अब देखिए सबसे पहले इस कीटोन समूह का यहाँ पे आप बनाएंगे यहाँ पे फॉर्मेट, तो इसका फॉर्मेट होता है एल्केन नंबर ऑन। ऑन क्या होता है इसका, अनुलग्न होता है, बोले सफिक्स, ठीक है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे यदि हम आर का वैल्यू सपोज इधर पुट कर रहे हैं हम टू कार्बन्स और इधर कर रहे हैं हम वन कार्बन, ठीक है। तो देखो जहाँ से आपका ग्रुप नज़दीक है वहाँ से काउंटिंग होगा वन टू थ्री फोर। तो फोर कार्बन के अकॉर्डिंग हम इसको क्या लिखेंगे, ब्यूटेन। फोर कार्बन के अकॉर्डिंग क्या लिखेंगे, ब्यूटेन। नंबर किस पे लगाएंगे, टू पे, तो क्या हो गया टू ऑन, तो ब्यूटेन टू ऑन। अब देखो आप चाहो तो इसमें सब्स्टिट्यूट ऐड कर दो, तो according to, according to सब्स्टिट्यूट। तो देखिए इधर one two three four five carbon, तो कार्बन नंबर टू पे क्या है, मैथिल, तो क्या लिखेंगे, टू मैथिल, पाँच कार्बन की चेन है तो क्या लिखना है, पेंटेन, क्या लिखना है, pentane plus three one, pentane three one. Clear. अब आगे बढ़ते हैं, देखो उधर C S three C S two C S two C double bond O C S three C S three and C S three. सबसे पहले counting one two three four five six, तो कार्बन नंबर टू पे और कार्बन नंबर टू पे, तो देखिए इधर लिखेंगे यहाँ पे two comma two di methyl di methyl, उसके बाद में hexane three one, two comma two di methyl hexane three one. अब नेक्स्ट आ गई, ठीक है, तो इस प्रकार इसका नामकरण। एक थोड़ा सा और एग्जाम्पल लेते हैं, इस बार सब्स्टिट्यूट यानी प्रतिस्थापी हम ज़्यादा ऐड कर देते हैं, ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार एग्जाम्पल है। क्लियर। इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले ये आपकी लॉन्गेस्ट चेन हो गई, लंबी श्रृंखला हो गई, काउंटिंग करेंगे one two three four five, तो कार्बन नंबर टू पे देखो कितने मैथिल है, दो, तो two comma two comma four, देखो फोर पे कितने हैं यहाँ पे, दो हैं, तो फोर कॉमा फोर, चार के लिए हम क्या यूज करते हैं, टेट्रा, यस या नो। हम यहाँ पे चार के लिए क्या यूज करें, टेट्रा, क्योंकि हमारे पास में मैथिल कितने हैं, चार, तो टेट्रा मैथिल। उसके बाद में भैया क्या लिखेंगे, पांच कार्बन की श्रृंखला है तो पेंटेन थ्री ऑन, तो ये हो गया इसका नॉमेनक्लेचर। क्लियर। अब देखो हमने अभी पढ़ा कीटोन क्रियात्मक समूह। कीटोन में आप चाहो तो एक और स्पाइसी एग्जांपल ले सकते हैं इस प्रकार से, ध्यान से देखिए इधर, इस बार हमने इस प्रकार से ऐड किया है। तो देखो सबसे पहले देखो काउंटिंग, पहले इधर से देखते हैं वन टू थ्री फोर पे आ रहा है इधर से, आ, इधर से कीटोन समूह देखिए one two three four five पे, तो जहाँ से नज़दीक पड़ेगा कीटोन वहाँ से काउंटिंग होगी, तो one two three four five six seven eight. तो कार्बन नंबर फा-, फाइव पे देखो प्रतिस्थापी आपके दो कार्बन का जुड़ा हुआ है एथ-, आ, एथिल, और कार्बन नंबर छः पे क्या जुड़ा हुआ है, मैथिल। तो अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग लिखना है, तो अल्फ़ाबेट ई पहले आता है कि एम पहले आता है, ई पहले आता है, तो ई को आप पहले लिखोगे तो कार्बन नंबर पाँच पे जुड़ा हो तो क्या लिखेंगे, फाइव एथिल, फाइव एथिल। उसके बाद में कार्बन नंबर सिक्स पे क्या है? मैथिल, तो सिक्स मैथिल। नेक्स्ट आगे कितना कार्बन है? आठ कार्बन, तो आठ कार्बन के लिए क्या लिखेंगे? ऑक्टेन। उसके बाद में four one, octane four one. इस प्रकार नामकरण हुआ। अब हम नेक्स्ट अगला ग्रुप लेंगे अल्कोहल। अब नेक्स्ट ग्रुप कौन सा ले रहे हैं? अल्कोहल। ध्यान से देखिएगा, देखिए अल्कोहल का फॉर्मूला होता है क्या? OH। अल्कोहल फॉर्मूला OH। तो सबसे पहले देखिए अल्कोहल ग्रुप में हम क्या बनाएंगे? फॉर्मेट। तो यहाँ पे वैलेंसी फ्री है तो क्या ऐड करते हैं? आर। आर मतलब नंबर ऑफ कार्बन, कार्बन की संख्या। तो यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग हम क्या लिखेंगे इसको बच्चों बोलो? एल्केन, आगे number ol, alkane number ol. तो यहाँ पे आर का वैल्यू सपोज आप रख रहे हैं कितना कार्बन? थ्री कार्बन्स। उसके बाद में ओ एच, तो देखिए वन टू थ्री, तो थ्री कार्बन के लिए हमने क्या लिखा है यहाँ पे? Propane one ol, propane one ol, ये हो गया इसका। अब नेक्स्ट आगे हमने क्या किया, कार्बन चेन थोड़ी इंक्रीज कर दी। सपोज ध्यान से देखिए, तो देखिए नंबरिंग करेंगे पहले वन टू थ्री फोर। अब देखो कार्बन नंबर टू पे प्रतिस्थापित रूप में क्या है? मैथिल, तो क्या लिखेंगे? टू मैथिल। उसके बाद में चार कार्बन की श्रृंखला, तो क्या लिखेंगे? ब्यूटेन वन ऑल। ठीक है, अब देखो इधर C S three C S two C H, one two three four five. तो कार्बन नंबर थ्री पे प्रतिस्थापित तो क्या लिखेंगे आप? थ्री मैथिल। उसके बाद में पांच कार्बन की श्रृंखला है तो क्या लिखेंगे? पेंटेन वन ऑल। ठीक है, अब थोड़ा एग्जाम्पल चेंज करते हैं। इस बार थ्री डिग्री पैटर्न पे एग्जाम्पल ले लिए हम। तो थ्री डिग्री पैटर्न पे देखो एग्जाम्पल है, ध्यान से देखिए। सबसे पहले क्या करना है, लंबी श्रृंखला चेंज करेंगे, यस या नो। तो पहले आपने चेंज किया, ये देखो लंबी श्रृंखला। अब लंबी श्रृंखला चेंज करने के बाद वन टू थ्री नंबरिंग कर दी, तो कार्बन नंबर टू पे क्या जुड़ा हुआ है? मैथिल। तो क्या लिखेंगे? टू मैथिल। उसके बाद में क्या लिखा? प्रोपेन टू ऑल। तो ये हो गया इसका नॉमेनक्लेचर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
इस बार कुछ ऐसा एग्जाम्पल लिया है, तो लंबी श्रृंखला हमारे पास में हो चुकी है। तो देखो वन टू थ्री, तो थ्री कार्बन, देखो कार्बन नंबर टू पे प्रतिस्थापी, प्रतिस्थापी यानी क्या है, मैथिल है, तो टू कॉमा टू, दो के लिए क्या लगाते हैं, डाई, दो के लिए क्या यूज होगा, डाई। तो di methyl propane one ol, clear, two two di methyl propane one ol. आप देखो इसका एरोमेटिक एग्जाम्पल लेंगे हम, ये ध्यान रखना इसमें कंपलसरी। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि बेंजीन पर जब OH जुड़ा हो तो उसको हम बोलेंगे फिनॉल। क्या काउंट करेंगे, फिनॉल। क्लियर। अब जैसे इस पे हम प्रतिस्थापी ऐड करते हैं, ये आपका फिनॉल है, कार्बन नंबर दो पे नाइट्रो, चार पे नाइट्रो और छः पे नाइट्रो सपोज। तो नामकरण कैसे होगा, पहले नंबरिंग करेंगे यस या नो, तो one two three four five six. तो कैसे लिखेंगे, पहले टू पे, फोर पे, सिक्स पे, तो लिखेंगे यहाँ पे two comma four comma six tri nitro tri nitro, उसके बाद में phenol. Clear, two comma four comma six tri nitro phenol. तो इस प्रकार देखिए हमने आपको आज कौन-कौन से फंक्शनल ग्रुप बताए। पहला हमने बताया एल्डिहाइड, उसके बाद में सेकंड हमने आपको बताया कीटोन, और उसके बाद में हमने आपको लिखा है क्या, अल्कोहल। ठीक है, तो देखो ये सारे एग्जाम्पल आप ध्यान से सोल्व कीजिए और जितने भी एग्जाम्पल हैं उनको अच्छे से सोल्व कीजिएगा और हमारे चैनल पे बने रहिएगा ताकि हमारे, हम आपके लिए और इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहें। ठीक है, okay, nice to meet you.